सावन महीने में शिवलिंग पर जरूर चढ़ाएं ये पांच चीजें। आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे साल 2023 में सावन माह की शुरुआत कब से होगी और सावन का महीना कब समाप्त होगा। साथ ही जानेंगे सावन माह में शिवलिंग पर चढ़ाई जाने वाली कुछ खास चीजों के बारे में।
हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Upchar Nuskhe में।
भगवान शिव का प्रिय महीना सावन शुरू होने वाला है। इस बार सावन माह की शुरुआत 4 जुलाई से होगी और इसका समापन 31 अगस्त को होगा। इस बार अधिक मास होने के कारण सावन दो महीने का होगा। सावन के महीने में कई बड़े और अद्भुत संयोग बनेंगे, जिस कारण शिव भक्ति का ये महीना और भी खास होगा। मान्यता है कि सावन महीने के सोमवार में अगर भगवान शिव की विधिवत पूजा अर्चना कर उन्हें कुछ खास और प्रिय चीजें अर्पित की जाएं तो इससे वे जल्दी प्रसन्न होते हैं। आइए जानते हैं शास्त्रों के अनुसार वो ऐसी कौन सी चीजें हैं जो भगवान शिव को अति प्रिय हैं और सावन महीने में अगर आप इन चीजों को महादेव पर अर्पित कर देते हैं तो आपकी सभी इच्छा पूरी होती है। भगवान शिव के प्रिय पुष्प। शास्त्रों के अनुसार भगवान शिव को कुछ पुष्प बेहद प्रिय हैं तो वहीं कुछ पुष्प शिव पूजा में निषेध भी माने गए हैं। मान्यता है कि सावन में शिव जी को शमी, बेला और अलसी के फूल चढ़ाना बेहद शुभ होता है। इसके अलावा कनेर, चमेली, जूही और सफेद पुष्प भी महादेव को अति प्रिय हैं। हालांकि ध्यान रखें कि भगवान शिव को उनकी पूजा में केतकी के पुष्प नहीं चढ़ाए जाते हैं। बेलपत्री। पौराणिक कथाओं के अनुसार बेलपत्री भगवान शिव को अति प्रिय है। श्रावण मास में भगवान भोलेनाथ की आराधना में उनके प्रिय बेलपत्र उन्हें अर्पित करने चाहिए। मान्यता है कि बेलपत्र के तीन पत्ते भगवान शिव के तीन नेत्रों का प्रतिनिधित्व करते हैं। सावन में बेलपत्र से पूजा करने वाले भक्तों को आध्यात्मिक शक्ति और मनोकामना पूरी होती है। काले तिल। शास्त्रों के अनुसार शिव पूजा में काले तिल अर्पित करने का भी खास महत्व है। भगवान शिव को काला तिल अर्पित करना अत्यंत शुभ माना जाता है। मान्यता है कि जो भक्त पवित्र सावन मास में शिवलिंग पर जल में काले तिल डालकर उनका अभिषेक करता है तो भगवान शिव की कृपा से उसे मानसिक और शारीरिक शांति मिलती है। हरी मूंग। मान्यताओं के अनुसार सावन में भगवान शिव को हरी मूंग अर्पित करना भी बेहद शुभ होता है। सावन मास में शिवलिंग पर हरी साबुत मूंग अर्पित करने से जीवन में आ रही बाधाओं का अंत होता है और किसी विशेष इच्छा या मनोकामना की पूर्ति होती है। शमी के पत्ते। शास्त्रों के अनुसार भगवान शिव को शमी पत्र भी बेहद प्रिय हैं। शमी को शनिदेव का पेड़ माना जाता है। मान्यता है कि सावन के महीने में शिवलिंग पर शमी के पत्ते या पुष्प चढ़ाने से भोलेनाथ के साथ साथ शनिदेव का आशीर्वाद भी प्राप्त होता है और साथ ही शनि की ढैया या साढ़े साती का प्रभाव भी कम होता है।
दोस्तों, अगर आपको हमारे द्वारा दी गई ये सभी जानकारियाँ पसंद आई हों तो आप Upchar Nuskhe चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलें।